नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपके अपने YouTube channel current affairs by Ravi पर। आज के इस वीडियो में मैं आपको एक बड़ा महत्वपूर्ण टॉपिक brand ambassador 2022 इस वीडियो में पढ़ाने वाला हूं। ये काफ़ी इंपॉर्टेंट टॉपिक है क्योंकि इस टॉपिक से हर एक एग्जाम्स में क्वेश्चंस पूछे जाते हैं। तो वो सभी क्वेश्चन जो आपके एग्जाम्स में आपसे पूछे जा सकते हैं वो मैं इस वीडियो में आपके लिए लेकर आया हूं। तो इस वीडियो को स्टार्टिंग से एंड तक ज़रूर देखिएगा। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं हमारे पहले क्वेश्चन से। हमारा फर्स्ट क्वेश्चन है, उपभोक्ता स्वास्थ्य सेवा ऐप फार्म इजी के नए brand ambassador कौन बने हैं? तो इसका सही आंसर है option D Aamir Khan Pharm Easy के नए brand ambassador बने हैं। इंपॉर्टेंट पॉइंट्स देखते हैं फ्रेंड्स। फार्म इजी एक भारतीय स्वास्थ्य सेवा ऐप और ई कॉमर्स प्लेटफॉर्म है। इसकी स्थापना फ्रेंड्स 2015 में हुई थी और इसका मुख्यालय महाराष्ट्र के मुंबई में है। ये इन्फॉर्मेशन आपको याद रखनी है। अगला क्वेश्चन है हमारा, sports clothing brand company Puma के नए brand ambassador कौन बने हैं? तो इसका सही आंसर है option B George Russell Puma के नए brand ambassador बने हैं। इंपॉर्टेंट पॉइंट से समझते हैं। Formula one racer George Russell sports clothing brand company Puma के नए brand ambassador बने हैं। तो ये आपको या, याद रखना है, George Russell formula one racer हैं। और फ्रेंड्स प्यूमा की स्थापना 1948 में हुई थी। इस, इसका मुख्यालय जर्मनी में है और इसके संस्थापक हैं रुडोल्फ डसलेर। अगला क्वेश्चन हमारा, भारतीय एक्सा लाइफ इंश्योरेंस की नई brand ambassador कौन बनी है? तो इसका सही आंसर है option A Vidya Balan Bharti AXA life insurance की नई brand ambassador बनी है। भारतीय एक्सा लाइफ इंश्योरेंस भारत के अग्रणी बिजनेस भारतीय एंटरप्राइजेस का एक संयुक्त उद्यम है, यह भी आपको याद रखना है। अगला क्वेश्चन है हमारा, ऑनलाइन गेमिंग प्लेटफॉर्म विंजो के नए brand ambassador कौन बने हैं? तो इसका सही आंसर है option C Mahendra Singh Dhoni WinZO के नए brand ambassador बने हैं। इंपॉर्टेंट पॉइंट देखते हैं। विंजो ये भारत का पहला और सबसे बड़ा रियल मनी गेमिंग प्लेटफॉर्म है। नेक्स्ट क्वेश्चन डिस्कस करते हैं। D two H brand Dish TV India के नए brand ambassador कौन बने हैं? तो इसका सही आंसर है ऑप्शन डी ऋषभ पंत। अगला क्वेश्चन है हमारा, cold drink company Thums Up के नए brand ambassador कौन बने हैं? तो इसका सही आंसर है option D Shahrukh Khan Thums Up के नए brand ambassador बने हैं, ये आपको याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन डिस्कस करते हैं। गुरुग्राम हरियाणा के जिले के लिए बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ योजना की नई brand ambassador कौन बनी है? तो इसका सही आंसर है ऑप्शन सी उपयुक्त दोनों यानी तनिष्का कोटिया और रिधिका कोटिया हरियाणा के लिए बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ अभियान के नए एम्बेसडर बने हैं।
अब मैं आपको बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ योजना के बारे में बताता हूँ। बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ योजना प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी द्वारा जनवरी 2015 में शुरू की गई थी। इस योजना का उद्देश्य लैंगिक समानता और लड़कियों को शैक्षिक करने के महत्व को बढ़ावा देना है। अगला क्वेश्चन है हमारा, गेमिंग ऐप ए टू थ्री के नए brand ambassador कौन बने हैं? तो इसका सही आंसर है option D Shahrukh Khan. Next question discuss करते हैं। बिहार के खादी और हस्तशिल्प के नए brand ambassador कौन बने हैं? तो इसका सही आंसर है option A Manoj Tiwari. Next question discuss करते हैं। एग्रीटेक स्टार्टअप कंपनी कृषि नेटवर्क के नए brand ambassador कौन बने हैं? तो इसका सही आंसर है friends option D Pankaj Tripathi. ये आपको याद रखना है। इंपॉर्टेंट पॉइंट्स देखते हैं। एग्रीटेक स्टार्टअप ऐसी कंपनियों को कहा जाता है जो फसल की पैदावार बढ़ाने, गुणवत्ता सुधारने और लागत को कम करने के लिए टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल करती है। अगला क्वेश्चन है हमारा, उत्तराखंड राज्य के नए brand ambassador कौन बने हैं? तो इसका सही आंसर है ऑप्शन ए अक्षय कुमार उत्तराखंड राज्य के नए brand ambassador बने हैं। Next, footwear company Bata India की नई brand ambassador कौन बनी है? तो इसका सही आंसर है option C Disha Patani Bata India की नई brand ambassador बनी है। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, भारत के सबसे बड़े online skill gaming platform games 24/7 rummy circle के नए brand ambassador कौन बने हैं? तो इसका सही आंसर है ऑप्शन सी ऋतिक रोशन। अगला क्वेश्चन हमारा, plant based meat company Good Dot के नए brand ambassador कौन बने हैं? तो इसका सही आंसर है ऑप्शन ए नीरज चोपड़ा। अगला क्वेश्चन हमारा, यूएएसजी भाषाओं पर इंटरनेट पैनल के नए brand ambassador कौन बने हैं? तो इसका सही आंसर है option C Vijay Shekhar Sharma. Next question हमारा, ऑनलाइन बीमा प्लेटफॉर्म रीन्यू बाय के पहले brand ambassador कौन बने हैं? तो इसका सही आंसर है option B Rajkummar Rao. Next question देखते हैं, महिला सशक्तिकरण को बढ़ावा देने के लिए लेजेंड्स लीग क्रिकेट ने किस महिला क्रिकेटर को अपना नया एम्बेसडर नियुक्त किया है? तो इसका सही आंसर है ऑप्शन ए झूलन गोस्वामी। अगला क्वेश्चन हमारा, बैंक ऑफ बड़ौदा द्वारा किस महिला क्रिकेटर को अपना ब्रांड एंडोर्सर बनाया गया है? तो इसका सही आंसर है friends option C Shefali Verma. अगला क्वेश्चन हमारा, online travel company ease my trip dot com के नए brand ambassador कौन बने हैं? तो इसका सही आंसर है ऑप्शन सी उपयुक्त दोनों, यानी विजय राज और Varun Sharma online travel company ease my trip dot com के नए brand ambassador बने हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, भारतीय फार्मास्यूटिकल कंपनी ल्यूपिन लिमिटेड के शक्ति अभियान की नई brand ambassador कौन बनी है? तो इसका सही आंसर है ऑप्शन ए मैरी कॉम। ये आपको याद रखना है फ्रेंड्स।
अगला क्वेश्चन है हमारा, किस भारतीय महिला खिलाड़ी को स्पोर्ट्स सामान बनाने वाली कंपनी एडिडास में ब्रांड एम्बेसडर के रूप में शामिल किया गया है? तो इसका सही आंसर है option B Manika Batra. Next question देखते हैं। डिजिटल और social media games platform My Eleven Circle के नए ब्रांड एम्बेसडर कौन बने हैं? तो इसका सही आंसर है ऑप्शन सी उपयुक्त दोनों, यानी शुभमन गिल और ऋतुराज गायकवाड़ को माई इलेवन सर्कल के नए ब्रांड एम्बेसडर बनाया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन डिस्कस करते हैं। भारत के सबसे बड़े डिजिटल हेल्थ केयर प्लेटफॉर्म में से एक मेडीबडी के नए ब्रांड एम्बेसडर कौन बने हैं? तो इसका सही आंसर है option B Amitabh Bachchan. Next question है हमारा, उत्तर प्रदेश की एक जिला एक उत्पाद योजना की नई ब्रांड एम्बेसडर कौन बनी है? तो इसका सही आंसर है ऑप्शन सी कंगना रनौत। ये आपको याद रखना है। इंपॉर्टेंट पॉइंट्स, फिल्म अभिनेत्री कंगना रनौत को यूपी सरकार ने अपनी अति महत्वाकांक्षी योजना एक जिला एक उत्पाद का ब्रांड एम्बेसडर बनाया है। ये आपको याद रखना है फ्रेंड्स। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। भारत के लिए नेशनल बास्केटबॉल एसोसिएशन के नए ब्रांड एम्बेसडर कौन बने हैं? तो इसका सही आंसर है option D Ranveer Singh NBA के नए ब्रांड एम्बेसडर बने हैं फॉर इंडिया। तो ये आपको याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, फिनो पेमेंट्स बैंक के पहले ब्रांड एम्बेसडर कौन बने हैं? तो इसका सही आंसर है ऑप्शन बी पंकज त्रिपाठी। अगला क्वेश्चन डिस्कस करते हैं। वॉच कंपनी फॉजिल की नई ब्रांड एम्बेसडर कौन बनी है? तो इसका सही आंसर है ऑप्शन बी कृति सैनन फॉजल की नई ब्रांड एम्बेसडर बनी है। ये आपको याद रखना है फ्रेंड्स। अगला क्वेश्चन हमारा, राजस्थान सरकार ने किसे बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ योजना का ब्रांड एम्बेसडर बनाया है? तो इसका सही आंसर है ऑप्शन बी अवनी लेखरा को राजस्थान सरकार ने बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ योजना का ब्रांड एम्बेसडर बनाया है। जयपुर की 19 वर्षीय निशानेबाज अवनी लेखरा ने टोक्यो पैरालंपिक्स 2020 में भारत का पहला स्वर्ण पदक जीता था। इन्होंने महिलाओं की 10 मीटर एयर स्पर्धा एस एच वन में ये स्वर्ण पदक जीता था। ये आपको याद रखना है फ्रेंड्स। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा, दिल्ली सरकार के देश के मेंटर कार्यक्रम के ब्रांड एम्बेसडर कौन होंगे? तो इसका सही आंसर है option A Sonu Sood. Important point से समझते हैं। इस कार्यक्रम में एक से दस सरकारी स्कूल के छात्रों को गोद लेने की आवश्यकता होती है, जिन्हें अपने संबंधित क्षेत्रों में सफल नागरिकों द्वारा सलाह दी जा सकती है। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा, जेके टायर्स एंड इंडस्ट्रीज के नए ब्रांड एम्बेसडर कौन बने हैं? तो इसका सही आंसर है option B Narayan Karthikeyan JK tyres and industries के नए ब्रांड एम्बेसडर बने हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, उत्तराखंड सरकार ने किसे महिला सशक्तिकरण और बाल विकास विभाग का ब्रांड एम्बेसडर बनाया है? तो इसका सही आंसर है option B Vandana Kataria.
नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, भारत में मोटो जीपी के ब्रांड एम्बेसडर कौन बने हैं? तो इसका सही आंसर है option D John Abraham Moto GP के ब्रांड एम्बेसडर बने हैं। इंपॉर्टेंट पॉइंट से समझते हैं। यूरोस्पोर्ट इंडिया और डिस्कवरी प्लस ने मोटर स्पोर्ट्स प्रोग्रामिंग में अपनी स्थिति को मजबूत करने के लिए मोटो जीपी के लिए मशहूर अभिनेता जॉन अब्राहम को अपना इंडिया एम्बेसडर बनाया है। अगला क्वेश्चन है हमारा, भारतीय वेयरेबल ब्रांड फायरबोल्ट के नए ब्रांड एम्बेसडर कौन बने हैं? तो इसका सही आंसर है option B Virat Kohli. Next question discuss करते हैं। क्रिप्टो मंच कॉइन स्विच कुबेर के नए ब्रांड एम्बेसडर कौन बने हैं? तो इसका सही आंसर है option C Ranveer Singh. Next question, Amrutanjan health care के नए ब्रांड एम्बेसडर कौन बने हैं? तो इसका सही आंसर है फ्रेंड्स ऑप्शन सी उपयुक्त दोनों, यानी मीराबाई चानू और बजरंग पुनिया को अमृतांजन हेल्थ केयर के नए ब्रांड एम्बेसडर बनाया गया है। ये आपको याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन डिस्कस करते हैं। क्रिप्टो एक्सचेंज कॉइन DCX के नए ब्रांड एम्बेसडर कौन बने हैं? तो इसका सही आंसर है option D Amitabh Bachchan. Crypto exchange coin DCX ने अमिताभ बच्चन को क्रिप्टो करेंसी के बारे में जागरूकता फैलाने के लिए ब्रांड एम्बेसडर बनाया है, ये आपको याद रखना है फ्रेंड्स। अगला क्वेश्चन हमारा, वित्तीय सेवा कंपनी मास्टर कार्ड इंक के नए वैश्विक ब्रांड एम्बेसडर कौन बने हैं? तो इसका सही आंसर है option C Magnus Carlsen. Important point से समझते हैं। वित्तीय सेवा कंपनी मास्टर कार्ड इंक ने अपने वैश्विक ब्रांड एम्बेसडर के रूप में सभी समय के उच्चतम श्रेणी के शतरंज खिलाड़ी मैग्नस कार्लसन को नामित किया है। अगला क्वेश्चन देखते हैं। विश्व स्वास्थ्य संगठन ने किसे ग्लोबल हेल्थ फाइनेंसिंग के लिए ब्रांड एम्बेसडर नियुक्त किया है? तो इसका सही आंसर है option A Gordon Brown. Gordon Brown UK के पूर्व प्रधानमंत्री रह चुके हैं, ये भी आपको पता होना चाहिए। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा, किचनवेयर ब्रांड वंडर शेफ की नई ब्रांड एम्बेसडर कौन बनी है? तो इसका सही आंसर है ऑप्शन सी कृति सैनन, ये आपको याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन डिस्कस करते हैं। टाटा AIA लाइफ इंश्योरेंस ने किस भारतीय एथलीट को अपना ब्रांड एम्बेसडर बनाया है? तो इसका सही आंसर है ऑप्शन बी नीरज चोपड़ा। अगला क्वेश्चन हमारा, किस कंपनी ने टोक्यो ओलंपिक में रजत पदक जीतने वाली मीराबाई चानू को अपने स्टे इन प्ले अभियान का ब्रांड एम्बेसडर बनाया है? तो इसका सही आंसर है ऑप्शन बी एडिडास ने।
अगला क्वेश्चन हमारा, केरल में एडवेंचर टूरिज्म के ब्रांड एम्बेसडर कौन बने हैं? तो इसका सही आंसर है option A P R Sreejesh. Olympian P R Sreejesh को केरल में एडवेंचर टूरिज्म का ब्रांड एम्बेसडर बनाया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन डिस्कस करते हैं, एमवे इंडिया ने किसे अपना नया ब्रांड एम्बेसडर बनाया है? तो इसका सही आंसर है option D Amitabh Bachchan Amway India के नए ब्रांड एम्बेसडर बने हैं। अगला क्वेश्चन है हमारा, कैशिफाई ने किसे अपना पहला ब्रांड एम्बेसडर बनाया है? तो इसका सही आंसर है option C Rajkummar Rao. Next question, home interior brand Homelane के पहले ब्रांड एम्बेसडर कौन बने हैं? तो इसका सही आंसर है option C M S Dhoni. ये आपको याद रखना फ्रेंड्स। अगला क्वेश्चन है हमारा, खादी प्राकृतिक पेंट के नए ब्रांड एम्बेसडर कौन बने हैं? तो इसका सही आंसर है ऑप्शन बी नितिन गडकरी खादी प्राकृतिक पेंट के नए ब्रांड एम्बेसडर बने हैं। नितिन गडकरी हमारे देश के केंद्रीय सड़क परिवहन और राजमार्ग और एमएसएमई यानी micro small and medium enterprises के मंत्री हैं, ये आपको याद रखना है फ्रेंड्स। अगला क्वेश्चन हमारा, किस राज्य की सरकार ने फिल्म स्टार सोनू सूद को कोरोना टीकाकरण अभियान के लिए ब्रांड एम्बेसडर बनाया है? तो इसका सही आंसर है ऑप्शन सी पंजाब राज्य की सरकार ने। नेक्स्ट क्वेश्चन डिस्कस करते हैं, स्मार्टफोन निर्माता company Vivo great learning wise Digit insurance के नए ब्रांड एम्बेसडर कौन बने हैं? तो इसका सही आंसर है ऑप्शन डी विराट कोहली। विराट कोहली भारतीय क्रिकेट टीम के कप्तान हैं, ये आपको याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा, स्मार्टफोन ब्रांड वन प्लस के ब्रांड एम्बेसडर जो कि वेयरेबल्स कैटेगरी में कौन बने हैं? तो इसका सही आंसर है ऑप्शन बी जसप्रीत बुमराह, ये आपको याद रखना है। वैश्विक स्मार्टफोन ब्रांड वन प्लस ने भारत के स्टार क्रिकेटर जसप्रीत बुमराह को अपनी वेयरेबल्स यानी घड़ी जैसे पहनने वाले उत्पाद कैटेगरी का ब्रांड एम्बेसडर बनाया है। अगला क्वेश्चन है हमारा, स्वच्छ रेल मिशन का नया ब्रांड एम्बेसडर किसे बनाया गया है? तो इसका सही आंसर है ऑप्शन डी विंदेश्वर पाठक को स्वच्छ रेल मिशन का नया ब्रांड एम्बेसडर बनाया गया है। अगला क्वेश्चन हमारा, आईओसी के बिलीव इन स्पोर्ट अभियान के नए ब्रांड एम्बेसडर कौन बने हैं? तो इसका सही आंसर है ऑप्शन सी उपयुक्त दोनों यानी पीवी सिंधु और मिशेल ली आईओसी के बिलीव इन स्पोर्ट अभियान के नए ब्रांड एम्बेसडर बने हैं। इंपॉर्टेंट पॉइंट से समझते हैं। बैडमिंटन वर्ल्ड फेडरेशन के द्वारा भारत की शटलर पीवी सिंधु और कनाडा की मिशेल ली को प्रतियोगिता में हेरफेर को रोकने के उद्देश्य से अंतर्राष्ट्रीय ओलंपिक समिति के बिलीव इन स्पोर्ट अभियान के लिए एथलीट एम्बेसडर के रूप में नियुक्त किया है।
अगला क्वेश्चन है हमारा, मैकडोनल्ड्स इंडिया की नई ब्रांड एम्बेसडर कौन बनी है? तो इसका सही आंसर है ऑप्शन सी रश्मिका मंदाना। तो ये आपको याद रखना है फ्रेंड्स, रश्मिका मंदाना भारतीय अभिनेत्री हैं। अगला क्वेश्चन है हमारा, क्लॉथ ब्रांड लिवाइस और ओजीवा के ग्लोबल ब्रांड एम्बेसडर कौन बने हैं? तो इसका सही आंसर है ऑप्शन सी दीपिका पादुकोण। अगला क्वेश्चन है हमारा, ई लर्निंग प्लेटफॉर्म अनअकैडमी के नए ब्रांड एम्बेसडर कौन बने हैं? तो इसका सही आंसर है ऑप्शन ए महेंद्र सिंह धोनी। अगला क्वेश्चन हमारा, स्मार्टफोन ब्रांड रेडमी इंडिया के नए ब्रांड एम्बेसडर कौन बने हैं? तो इसका सही आंसर है option B Sonu Sood. Smartphone brand Redmi India, जो कि एमआई इंडिया का उप ब्रांड है, ने सोनू सूद को अपना ब्रांड एम्बेसडर चुना है, ये आपको याद रखना है। अगला क्वेश्चन है हमारा, हेल्थ केयर ब्रांड वोलिनी के नए ब्रांड एम्बेसडर कौन बने हैं? तो इसका सही आंसर है ऑप्शन बी शिखा मल्होत्रा वोलिनी के नए ब्रांड एम्बेसडर बने हैं। शिखा मल्होत्रा भारतीय अभिनेत्री हैं, ये भी आपको याद रखना है फ्रेंड्स। नेक्स्ट क्वेश्चन डिस्कस करते हैं, जैव प्रौद्योगिकी कंपनी माईलैब डिस्कवरी सॉल्यूशंस के ब्रांड एम्बेसडर कौन बने हैं? तो इसका सही आंसर है option C Akshay Kumar. Next question हमारा, online gaming platform e sports premier league के नए ब्रांड एम्बेसडर कौन बने हैं? तो इसका सही आंसर है ऑप्शन ए टाइगर श्रॉफ। अगला क्वेश्चन हमारा, यूनिसेफ के गुडविल एम्बेसडर कौन बने हैं? काफी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो इसका सही आंसर है friends option B Millie Bobby Brown UNICEF के गुडविल एम्बेसडर बने हैं। अब मैं आपको यूनिसेफ के बारे में इंफॉर्मेशन देता हूं। इसका फुल फॉर्म होता है friends United Nations Children's Fund, Hindi में से संयुक्त राष्ट्र बाल कोष कहते हैं। इसकी स्थापना फ्रेंड्स 11 दिसंबर 1946 को हुई थी। मुख्यालय इसका अमेरिका के न्यूयॉर्क में है। अध्यक्ष हैं इसके कैथरीन रसेल, ये आपको याद रखना है। अगला क्वेश्चन हमारा, online education platform class plus और बंगाल पीयरलेस हाउसिंग के नए ब्रांड एम्बेसडर कौन बने हैं? तो इसका सही आंसर है ऑप्शन डी सौरव गांगुली, ये आपको याद रखना है। अगला क्वेश्चन है, fantasy sports platform sports exchange के ब्रांड एम्बेसडर कौन है? तो इसका सही आंसर है option A Prithvi Shaw. Next question है हमारा, आरबीआई ने साइबर फ्रॉड से बचने के लिए जागरूकता अभियान के लिए ब्रांड एम्बेसडर किसे बनाया है? तो इसका सही आंसर है ऑप्शन डी नीरज चोपड़ा। अगला क्वेश्चन हमारा, दवा निर्माता company Glenmark pharmaceuticals, Vega, Crick Kingdom, Oakley, doctor trust finance Peer के नए ब्रांड एम्बेसडर कौन बने हैं? तो इसका सही आंसर है option A Rohit Sharma. Next question discuss करते हैं, किस देश की सुपर मॉडल और समाज सेवी नतालिया वोडियानोवा को संयुक्त राष्ट्र गुडविल एम्बेसडर बनाया गया है? तो इसका सही आंसर है ऑप्शन सी रूस।
इंपॉर्टेंट पॉइंट से समझते हैं। रूसी सुपर मॉडल और समाज सेवी नतालिया वोडियानोवा महिलाओं और लड़कियों के यौन और प्रजनन अधिकारों को बढ़ावा देने और उनसे छेड़छाड़ से निपटने के लिए बनी संस्था के लिए संयुक्त राष्ट्र गुडविल एम्बेसडर बनी है, ये आपको याद रखना है। अगला क्वेश्चन हमारा, टायर निर्माता कंपनी सीएट के नए ब्रांड एम्बेसडर कौन बनी है? तो इसका सही आंसर है option D Kartik Shiv Kumar CEAT tyres के नए ब्रांड एम्बेसडर बने हैं। कार्तिक शिव कुमार भारतीय अभिनेता हैं, ये आपको याद रखना है फ्रेंड्स। अगला क्वेश्चन हमारा, कर्नाटक राज्य के कृषि विभाग के ब्रांड एम्बेसडर कौन बने हैं? तो इसका सही आंसर है ऑप्शन बी दर्शन। अगला क्वेश्चन हमारा, math learning platform Q math के नए ब्रांड एम्बेसडर कौन बने हैं? तो इसका सही आंसर है ऑप्शन ए विद्या बालन। अगला क्वेश्चन डिस्कस करते हैं, आरोग्य सेतु का नया ब्रांड एम्बेसडर किसे बनाया गया है? तो इसका सही आंसर है ऑप्शन डी अजय देवगन। ये काफी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ये आपको याद रखना है फ्रेंड्स। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा, मेक इन इंडिया के नए ब्रांड एम्बेसडर कौन है? तो इसका सही आंसर है option C Firoz Khambatta. Next question हमारा, निर्मल भारत अभियान का नया ब्रांड एम्बेसडर किसे बनाया गया है? तो इसका सही आंसर है ऑप्शन डी विद्या बालन। ये आपको याद रखना है फ्रेंड्स। अगला क्वेश्चन हमारा, असम राज्य की खेल के नए ब्रांड एम्बेसडर कौन बने हैं? तो इसका सही आंसर है ऑप्शन सी हिमा दास। ये आपको याद रखना है फ्रेंड्स। अगला क्वेश्चन डिस्कस करते हैं, सड़क सुरक्षा अभियान का नया ब्रांड एम्बेसडर किसे बनाया गया है? तो इसका सही आंसर है ऑप्शन डी अक्षय कुमार को। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, WHO ने किसको हेपेटाइटिस बी उन्मूलन का ब्रांड एम्बेसडर बनाया है? तो इसका सही आंसर है ऑप्शन बी अमिताभ बच्चन को। नेक्स्ट क्वेश्चन, दरवाजा बंद अभियान के नए ब्रांड एम्बेसडर कौन बने हैं? तो इसका सही आंसर है friends option D Amitabh Bachchan. Next question है, भारतीय सेना के नए ब्रांड एम्बेसडर कौन बने हैं? तो इसका सही आंसर है ऑप्शन डी महेंद्र सिंह धोनी भारतीय सेना के नए ब्रांड एम्बेसडर बने हैं, ये आपको याद रखना है। अगला क्वेश्चन देखते हैं, नमामि गंगे प्रोजेक्ट के ब्रांड एम्बेसडर कौन बने हैं? तो इसका सही आंसर है ऑप्शन ए चाचा चौधरी। ये काफी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है फ्रेंड्स, इसको याद रखिए। अगला क्वेश्चन डिस्कस करते हैं, अतुल्य भारत जिसे हम इनक्रेडिबल इंडिया कहते हैं के नए ब्रांड एम्बेसडर कौन बने हैं? तो इसका सही आंसर है option D Narendra Modi. Next question हमारा, असम राज्य सरकार ने कृषि क्षेत्र के लिए किसे ब्रांड एम्बेसडर बनाया है? तो इसका सही आंसर है ऑप्शन ए जुबेन गर्ग को। अगला क्वेश्चन हमारा, स्वच्छ आदत स्वच्छ भारत अभियान का नया ब्रांड एम्बेसडर किसे बनाया गया है? तो इसका सही आंसर है ऑप्शन सी काजोल को।
नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा, सिक्किम राज्य बाफ्टा ब्रेक थ्रू इंडिया के ब्रांड एम्बेसडर कौन बने हैं? तो इसका सही आंसर है option D A R Rahman. Next question discuss करते हैं, अरुणाचल प्रदेश के पर्यटन एम्बेसडर कौन बने हैं? तो इसका सही आंसर है option D Sanjay Dutt. Next question discuss करते हैं, हरियाणा में योग और आयुर्वेद के नए ब्रांड एम्बेसडर कौन बने हैं? तो इसका सही आंसर है ऑप्शन डी बाबा रामदेव। अगला क्वेश्चन डिस्कस करते हैं, प्लस पोलियो अभियान के नए ब्रांड एम्बेसडर कौन बने हैं? तो इसका सही आंसर है ऑप्शन सी अमिताभ बच्चन। अगला क्वेश्चन डिस्कस करते हैं, भारतीय मनोरोग सोसाइटी के नए ब्रांड एम्बेसडर कौन बने हैं? तो इसका सही आंसर है ऑप्शन डी दीपिका पादुकोण। अगला क्वेश्चन डिस्कस करते हैं, असम राज्य की पर्यटन के नए ब्रांड एम्बेसडर कौन बने हैं? तो इसका सही आंसर है ऑप्शन बी प्रियंका चोपड़ा। अगला क्वेश्चन है हमारा, स्वच्छता ही सेवा अभियान के नए ब्रांड एम्बेसडर कौन बने हैं? तो इसका सही आंसर है friends option C Bilal Dar. अगला क्वेश्चन हमारा, ऑटिज्म के लिए डब्ल्यू एच ओ की गुडविल एम्बेसडर कौन बने हैं? तो इसका सही आंसर है ऑप्शन डी साइमा वाजेद हुसैन। अगला क्वेश्चन डिस्कस करते हैं, गुजरात के नए ब्रांड एम्बेसडर कौन बने हैं? तो इसका सही आंसर है ऑप्शन बी अमिताभ बच्चन। अगला क्वेश्चन है हमारा, नाडा का नया ब्रांड एम्बेसडर किसे बनाया गया है? तो इसका सही आंसर है ऑप्शन सी सुनील शेट्टी को। नेक्स्ट क्वेश्चन डिस्कस करते हैं, ट्राइब्स इंडिया का नया ब्रांड एम्बेसडर किसे बनाया गया है? तो इसका सही आंसर है option C M C Mary Kom को ट्राइब्स इंडिया का नया ब्रांड एम्बेसडर बनाया गया है। ये आपको याद रखना है फ्रेंड्स। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा, ऑनलाइन लर्निंग प्लेटफॉर्म वेदांतु के नए ब्रांड एम्बेसडर कौन बने हैं? तो इसका सही आंसर है ऑप्शन डी आमिर खान वेदांतु के नए ब्रांड एम्बेसडर बने हैं। अगला क्वेश्चन हमारा, ग्रीन मणिपुर मिशन के ब्रांड एम्बेसडर कौन है? तो इसका सही आंसर है option A Elangbam Valentina Devi. Next question हमारा, केंद्रीय रिजर्व पुलिस बल जिसे हम सीआरपीएफ कहते हैं के ब्रांड एम्बेसडर कौन है? तो इसका सही आंसर है ऑप्शन डी पीवी सिंधु केंद्रीय रिजर्व पुलिस बल के ब्रांड एम्बेसडर हैं। अगला क्वेश्चन है, मां अभियान के नए ब्रांड एम्बेसडर कौन बने हैं? तो इसका सही आंसर है ऑप्शन डी माधुरी दीक्षित। हमारा अगला क्वेश्चन है, ड्रीम इलेवन के ब्रांड एम्बेसडर कौन है? तो इसका सही आंसर है option D Mahendra Singh Dhoni. Next question discuss करते हैं, जीएसटी के ब्रांड एम्बेसडर कौन है? तो इसका सही आंसर है ऑप्शन ए अमिताभ बच्चन। ये आपको याद रखना है फ्रेंड्स।
नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, डीडी किसान चैनल के नए ब्रांड एम्बेसडर कौन बने हैं? तो इसका सही आंसर है option C Amitabh Bachchan. Next question हमारा, स्पोर्ट्स आईवेयर ब्रांड ओकले के नए ब्रांड एम्बेसडर कौन बने हैं? तो इसका सही आंसर है option C Rohit Sharma. Next question है हमारा, यूएन कोविड 19 ग्रुप का ब्रांड एम्बेसडर किसे बनाया गया है? काफी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो इसका सही आंसर है ऑप्शन सी तनिष्का आनंद को यूएन कोविड 19 ग्रुप का ब्रांड एम्बेसडर बनाया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, भारतीय वन्य जीव trust wild life trust of India का नया ब्रांड एम्बेसडर किसे बनाया गया है? तो इसका सही आंसर है ऑप्शन डी दिया मिर्जा को। नेक्स्ट क्वेश्चन डिस्कस करते हैं, विश्व बैडमिंटन संघ के जागरूकता अभियान की नई ब्रांड एम्बेसडर कौन बनी है? तो इसका सही आंसर है ऑप्शन सी पीवी सिंधु। अगला क्वेश्चन है हमारा, कार्स 24 का नया ब्रांड एम्बेसडर किसे बनाया गया है? तो इसका सही आंसर है option C Mahendra Singh Dhoni. Next question discuss करते हैं, oral health care brand Colgate के नए ब्रांड एम्बेसडर कौन बने हैं? तो इसका सही आंसर है option A Kiara Advani. Next question discuss करते हैं, बंगाल पीयरलेस कंपनी के नए ब्रांड एम्बेसडर कौन बने हैं? तो इसका सही आंसर है option A Sourav Ganguly. Next question, Andhra Pradesh सरकार ने एंटी करप्शन हेल्पलाइन के लिए किसे ब्रांड एम्बेसडर बनाया है? तो इसका सही आंसर है ऑप्शन डी पीवी सिंधु को। अगला क्वेश्चन हमारा, केरल की शराब विरोधी अभियान के नए ब्रांड एम्बेसडर कौन है? तो इसका सही आंसर है option D Sachin Tendulkar. Next question हमारा, कौशल भारत अभियान के नए ब्रांड एम्बेसडर कौन बने हैं? तो इसका सही आंसर है ऑप्शन सी उपयुक्त दोनों यानी वरुण धवन और अनुष्का शर्मा को कौशल भारत अभियान के नए ब्रांड एम्बेसडर बनाया गया है। यह आपको याद रखना है फ्रेंड्स। नेक्स्ट क्वेश्चन डिस्कस करते हैं, डिजिटल इंडिया के नए ब्रांड एम्बेसडर कौन बने हैं? तो इसका सही आंसर है ऑप्शन सी अंकित फाडिया। अगला क्वेश्चन हमारा, एडुकेट गर्ल अभियान के नए ब्रांड एम्बेसडर कौन बने हैं? तो इसका सही आंसर है option B Amitabh Bachchan educate girl अभियान के नए ब्रांड एम्बेसडर बने हैं। अगला क्वेश्चन डिस्कस करते हैं, यूनिसेफ इंडिया की युवा ब्रांड एम्बेसडर कौन बने हैं? तो इसका सही आंसर है ऑप्शन ए हिमा दास। अगला क्वेश्चन है हमारा, यूएनडीपी की गुडविल एम्बेसडर कौन बने हैं? तो ये काफी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो इसका सही आंसर है friends option A Yemi Alade UNDP की गुडविल एम्बेसडर बनी है। नेक्स्ट क्वेश्चन डिस्कस करते हैं, लालिगा जो कि स्पेनिश फुटबॉल लीग है के नए ब्रांड एम्बेसडर कौन है? तो इसका सही आंसर है friends option C Rohit Sharma.
अगला क्वेश्चन डिस्कस करते हैं, ई बाइक गो का नया ब्रांड एम्बेसडर किसे बनाया गया है? तो इसका सही आंसर है ऑप्शन सी हरभजन सिंह को। अगला क्वेश्चन हमारा, गूगल डुओ के नए ब्रांड एम्बेसडर कौन बने हैं? तो इसका सही आंसर है friends option B Virat Kohli. हमारा लास्ट क्वेश्चन है, रियलमी मोबाइल का नया ब्रांड एम्बेसडर किसे बनाया गया है? तो इसका सही आंसर है friends option D KL Rahul Realme brand के नए ब्रांड एम्बेसडर बने हैं, यह आपको याद रखना है। तो फ्रेंड्स ये था हमारा आज का वीडियो जिसमें मैंने आपको महत्वपूर्ण ब्रांड एम्बेसडर 2022 तक कंप्लीटली पढ़ा दिए। आशा करता हूँ आपको हमारी ये वीडियो पसंद आई होगी। अगर आपको हमारी वीडियो की क्वालिटी और कंटेंट अच्छा लगा है तो इसे लाइक ज़रूर करें और शेयर करना ना भूलें और अपना फीडबैक हमारे कमेंट बॉक्स में ज़रूर दें। तो चलिए अब आपसे मुलाकात होगी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए thank you and wish you all the best.